गर्मियों का मौसम शुरू हुआ नहीं कि गुरुग्राम की खूनी नहर ने अपना मुंह खोलना शुरू कर दिया है। गुरुग्राम के धनकोट गांव की नहर में आज फिर एक युवक की नहर में डूबने की वजह से मौत हो गई। नहर में नहाने आया युवक कापसहेड़ा का रहने वाला था, जिसकी उम्र तकरीबन उनतीस साल थी, जो अपने दोस्तों के साथ नहर में नहाने आया था, जिसको इस बात का अंदेशा तक नहीं था कि जिस नहर में वो नहाने आया है वह गुरुग्राम की खूनी नहर के नाम से मशहूर है, जिसमें हर साल न जाने कितने बच्चे डूबकर मरते हैं और न जाने कितने बच्चों के शव लापता हो जाते हैं। पिछले हफ्ते भी इस नहर में एक ग्यारहवीं कक्षा का छात्र डूबकर मर गया था और उसके बाद आज फिर मौत डूबने की वजह से हुई है। आप अपनी टीवी स्क्रीन पर जो दृश्य देख रही हैं, ये उसी नहर का है जिसमें डूबकर तिलक नाम के युवक की मौत हो गई है। इन गोताखोरों को जो आप देख रही हैं, ये उस वक्त उस तिलक को ढूंढ रही हैं जो इस नहर में नहाने आया था। आप देख सकते हैं कि गोताखोरों की पूरी टीम पूरी मशक्कत के बाद उस युवक को, जिसका नाम तिलक है, पूरे दो घंटे के सर्च ऑपरेशन के बाद ढूंढ निकाला है। गोताखोरों के हाथ में जो शव है, ये वही तिलक है जो नहर में तकरीबन दो घंटे पहले डूब गया था। शव को निकालने के बाद गोताखोरों की टीम ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। न जाने गुरुग्राम की इस खूनी नहर में हर साल कितने बच्चे इस नहर में डूबकर अपनी जान गंवा देते हैं, मगर गुरुग्राम प्रशासन के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। हर साल लगातार मरते बच्चे और उनके मरने के बाद बिलखते उनके माँ बाप एक सबक लेकर बैठ जाते हैं, मगर वही सबक गुरुग्राम प्रशासन को कब मिलेगा, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल गुरुग्राम प्रशासन की तरफ से इस खूनी नहर में हो रही इस तरह की घटनाओं को लेकर कोई खास बयान सामने नहीं है। Bureau report, A1 Haryana.
और तीन बजे हमें सूचना मिली धनकोट नहर में एक बच्चा डूब गया है। उसके निकालने के उसके लिए हमने तीन तीन बजे हमारे पास मैसेज आया था। सवा तीन बजे हमारी एक रेस्क्यू टेंडर स्टाफ समेत आपने यहाँ पे आई निकालने के लिए और हमारा लगभग इसमें निकालने के लिए इनको दो घंटे लग गए। लड़के का नाम तिलक राज, राज बता रहे हैं और ये कापासहेड़ा का रहने वाला है।
जी वैसे तो ये मेरा दोस्त है, बड़ा भाई लगता है। और ये हम वहाँ बैठे थे और ये हमने इससे मना भी करी थी कि भाई मुद्दा मत मारियो, उसके भीतर घना गहरा है। इसने उसमें मुद्दा मार दिया और इसने जो इसकी गेट था वो छोड़ा तो देखो भी था, लेकिन उसने जब वो बचाने गया जब तो ये दिखा भी ना।
अच्छा, क्या नहाने के लिए आए थे हुए थे या फिर तो फिर तैरना नहीं आता था उनको?
यो कहानी। हाँ, हम नहान ताई आए थे। इसने तैरने नहीं आवे।